Hello students, today we are discussing class 11 physics chapter 12 or you can say unit 8. So today we are starting our topic that is our chapter thermodynamic. ठीक है, हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं बच्चे आज से? Thermodynamics स्टार्ट कर रहे हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी ईजी है। एज you know, इसके नाम से ही आपको क्लियर भी हो रहा है। थर्मोडायनामिक ये होता क्या है? थर्मोडायनामिक बेसिकली, ठीक है, थर्मो मीन्स होता है हीट। थर्मो मीन्स वर्ड क्या होता है? हीट, ठीक है, और डायनामिक मीन्स होता है मोशन, ठीक है, यानी कि हम बेसिकली इसमें किसके बारे में स्टडी करेंगे? हीट के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है, किसके बारे में स्टडी करेंगे? और डायनामिक मीन्स होता है मोशन, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे <clears throat> हम हीट के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यही क्लियर होना चाहिए कि हीट क्या होती है, ठीक है। So we know that the energy transfer from one body to another body due to temperature difference between them, ठीक है। हीट की डेफिनेशन है बेटा ये, the energy transfer, the energy transfer from one body to another body due to temperature difference, ठीक है। जो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, जैसे कि सपोज करो, मान लो किसी एक बॉडी का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, और सेकेंड बॉडी का 0 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। अगर हम उन दोनों बॉडीज़ को कॉन्टैक्ट में लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, दोनों बॉडीज 50-50 हो जाएगा। तो हमेशा टेम्परेचर ट्रांसफ़र तभी होता है, हीट ट्रांसफ़र तभी होती है बेटा जब उनके बीच में टेम्परेचर डिफरेंस हो, ठीक है। और हीट को हम कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं? It is produced by mechanical work और एनर्जी। कोई भी काम करके हम क्या कर सकते हैं, हीट को प्रोड्यूस कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर मैं एक एग्जांपल दूं आपको, when you rub your hand, जब आप अपने हाथों को रब करते हो तो आपके हाथ क्या हो जाते हैं, कुछ देर के बाद गर्म हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? ठीक है, जब आप अपने हैंड को आप क्या करते हो, रब करते हो, ठीक है, जब आप अपने हाथों को रब करते हो तो आपके हाथ क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? Because the work is done to move one hand over the other hand, ठीक है। जो आप एक दूसरे हाथों पे, लाइक इस तरीके से जब आप एक हाथों को रब कर रहे हो तो एक हाथ दूसरे हाथ पे काम कर रहा है, ठीक है, दोनों हाथ क्या कर रहे हैं, एक दूसरे पे वर्क कर रहे हैं, और यही वर्क किस में कन्वर्ट हो गया, हीट में कन्वर्ट हो गया। समझ में आया? जब हम दोनों हाथों पे जो वर्क कर रहे हैं वही वर्क क्या हो गया बेटा, हीट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। So this heat warm our hand, और इसी हीट ने क्या किया, इसी हीट ने हमारे हाथों को गर्म कर दिया, ठीक है। तो इन नाइनटीन सेंचुरी, In nineteenth century. आज हम सिर्फ क्या पढ़ रहे हैं, पहले इसका इंट्रोडक्शन मैं आपको बताऊंगी, ठीक है, कि क्या कुछ कैसे हुआ था। In nineteen century Count Rumford and James Prescott Joule, उन्होंने स्टडी किया था the relation between the work and heat. तो आपको पता होना चाहिए कि वर्क और हीट में क्या रिलेशनशिप होता है, ठीक है। ये किसने स्टडी किया था बेटा? Count Rumford, Count Rumford and James Prescott, James Prescott, ठीक है। इन दोनों ने क्या किया था, they are studying about the relation between the relation between the heat and the work. इन दोनों के बीच में इन्होंने क्या किया था, रिलेशन फाइंड आउट किया था। किस किस के बीच में? हीट और वर्क के बीच में इन्होंने क्या किया था बेटा, रिलेशनशिप फाइंड आउट किया था, ठीक है। Joule find found that same amount of work done always produce same amount of heat. और एक जूल नाम का साइंटिस्ट था, उन्होंने क्या किया था, इसने ये बताया था कि same amount of work done produce same amount of heat. क्या बताया था? Same amount of work done is equal to, मतलब क्या किया इसने, produce same amount of heat, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? हम सिर्फ अभी बेसिक डिस्कस करे जा रहे हैं बेटा, किसने क्या किया था, कैसे इसका कंसेप्ट बना था and how they are link with each other, ठीक है। सो हमने सबसे पहले हीट का ही थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिया कि हीट क्या होता है, कैसे वर्क करता है। हीट क्या है बेटा? The energy transfer from one body to another body due to temperature difference. Heat कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं हम? बाय मैकेनिकल वर्क और एनर्जी, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप अपने हैंड को रब करते हो तो आपके दोनों हैंड्स के बीच में क्या करते हो आप, वर्क करते हो, तो आपके दोनों हैंड एक दूसरे पे वर्क करते हैं और यही वर्क किस में कन्वर्ट हो जाता है आपका, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। दो साइंटिस्ट थे हमारे, काउंट और रमफोर्ड एंड जेम्स प्रोस्केट। इन दोनों ने क्या किया था, हीट में और वर्क डन में रिलेशनशिप फाइंड आउट किया था। क्या फाइंड आउट किया था? Relationship, that how they are relate with each other, ये एक दूसरे के साथ कैसे रिलेट करते हैं, ठीक है। जूल ने क्या बताया था? जूल, जूल ने बताया था कि same amount of work done produce same amount of heat, कि जितना आप काम करोगे उतनी ही हीट प्रोड्यूस होगी, ठीक है। समझ गए आप, इतना सबको क्लियर हो गया? चलिए अब हम बात करते हैं कि देन जब हमने बेसिक सारा पढ़ लिया है, then we should know what is thermodynamic, ठीक है। चलिए, तो थर्मोडायनामिक क्या होती है? Thermodynamic Thermodynamic. तो थर्मोडायनामिक क्या है बेटा? It is the study of heat, temperature and conversion of mechanical work into heat. क्या है बेटा ये? It is the study of heat, temperature and conversion of mechanical work into heat. Conversion of mechanical work into heat. ठीक है, मतलब थर्मोडायनामिक में हम क्या करते हैं बेटा, work, heat and other forms of energy हैं, उन सब के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, बेसिकली आप इसको ये भी कह सकते हो, इसकी एक और डेफिनेशन आप इसको डिफाइन कर सकते हो, the study of relationship between mechanical work, heat and other forms of energy and energy transfer is known as thermodynamic. ठीक है, बेसिकली जो थर्मोडायनामिक है ना बेटा, वो फोकस करती है मैक्रोस्कोप क्वांटिटी किसी भी सिस्टम की, ये ठीक है, ये मेनली किस बात पे फोकस करती है, it focus on, it focus on macroscope quantity of any system. किस पे फोकस करती है? मैक्रोस्कोपिक क्वांटिटीज पे फोकस करती है किसी भी सिस्टम की, ऑफ एनी सिस्टम। ठीक है, किसी भी सिस्टम के मैक्रोस्कोप क्वांटिटी, यानी कि डीपली स्टडी नहीं करती, जो उसके, अ, मैक्रोस्कोप क्वांटिटी होती है, जो बड़े लेवल की क्वांटिटीज होती हैं, लाइक प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, ठीक है, इंटरनल एनर्जी, एंट्रोपी, जिसको ये आपके लिए एक नया, अ, वर्ड आया है जिसको आप सीखेंगे इसमें अभी इस चैप्टर में, एंथैल्पी, ये भी आपके लिए एक नया वर्ड है, हालाँकि आप लोगों ने केमिस्ट्री में ये चैप्टर किया है, तो होप आपको ये जल्दी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो ये सब मेन हमारे हैं जिनके बारे में हम स्टडी करेंगे। ठीक है, ये सारे वेरिएबल्स क्वांटिटीज है हमारी, pressure, volume, temperature, internal energy, entropy and enthalpy. ठीक है, ये कुछ बेसिक बेसिक टर्म्स रहेंगी हमारी जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। क्लियर, समझ गए? थर्मोडायनामिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हीट के बारे में पढ़ने वाले हैं, टेम्परेचर के बारे में पढ़ने वाले हैं, conversion of mechanical work into heat. ठीक है, माइक्रोस्कोप क्वांटिटीज पे ये फोकस करता है basically thermodynamic, pressure, volume, temperature, internal energy, entropy and enthalpy. ठीक है, अब एंट्रोपी होती क्या है? It is the measurement of energy present in a system. क्या होता है ये entropy? It is measurement of energy, this is the measurement of energy present in a system.
ठीक है, इसको हम डीपली भी आगे स्टडी करेंगे, वैसे मैं आपको डेफिनेशन के लिए बता रही हूँ so that everything is clear to you. ठीक है, क्या है ये? Measurement of energy present in a system. ठीक है, क्लियर। तो ये बेसिकली आप क्या कह सकते हो, it is measure of disorder in the system. किसी भी सिस्टम के अंदर उस डिसऑर्डर को क्या करती है बेटा, ये मेजर करती है। एंथैल्पी क्या होती है? मेजरमेंट ऑफ टोटल एनर्जी। ये क्या करती है? टोटल एनर्जी को मेजर करती है। समझ रहे हो? ये उस सिस्टम में डिसऑर्डर को मेजर करेगी, कितनी एनर्जी प्रेजेंट है, और ये क्या करेगी? टोटल एनर्जी को मेजरमेंट करेगी। क्लियर हो गई आपको सभी बातें? इंटरनल एनर्जी होती है, इंटरनल सिस्टम में कितनी एनर्जी कनेक्ट है। Temperature you already, already know, the degree of hotness और coldness of a body is called temperature. Volume, volume आपको पता ही जो भी सिस्टम अवेलेबल होता है, जो थ्री डी सिस्टम हमारे पास होता है। And pressure force upon area, आपको सब बातें ऑलरेडी आपको क्लियर हैं सारी बातें। चलिए अब हम पढ़ते हैं थर्मोडायनामिक सिस्टम। बार बार हम एक ही बात बात किए जा रहे हैं, थर्मोडायनामिक सिस्टम, सिस्टम, सिस्टम। तो चलिए अब यही क्लियर कर लेते हैं कि सिस्टम का मतलब क्या है। Thermodynamic system, what do you mean by thermodynamic system? आप थर्मोडायनामिक सिस्टम से क्या समझते हैं? ठीक है, तो एक collection of, clear, a collection of an extremely large number of atoms और molecules conflict with certain boundaries such that the certain values of pressure, volume and temperature is called a thermodynamic system. चलिए कोई बात नहीं, आपको समझ नहीं आया होगा, मैं आपको अच्छे से बताती हूँ। सिस्टम मीन्स बेसिकली क्या होता है बेटा, जिसमें हम क्या करते हैं, कोई भी मतलब एक अपनी मर्जी से क्या करेंगे, जैसे कि आप ये समझ सकते हो हमारे पास है ना बेसिकली तीन तरह के सिस्टम होते हैं। सिस्टम एक तरीके से आप ये समझिएगा, जहाँ पे आप स्टडी करते हैं, ठीक है, जिस जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, वो हमारा सिस्टम है। उस एरिया को छोड़ के बाकी सब क्या हो जाएगा, सराउंडिंग हो जाएगा। मान लो आप फिजिक्स लैब में हो और आप अपना कोई आ, कुछ भी डेवलप कर रहे हो, कोई भी नया मतलब एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, कुछ भी आप स्टडी कर रहे हो वहाँ पे, तो जिस जोन में आप स्टडी कर रहे हो ना, वो तो हो जाएगा आपका सिस्टम, और उस जोन को छोड़ के बाकी सब कुछ क्या हो जाएगा, सराउंडिंग, मतलब जहाँ आप स्टडी कर ही नहीं रहे। ठीक है, तो थर्मोडायनामिक सिस्टम समझ गए आप? थर्मोडायनामिक सिस्टम का बात क्लियर हुआ बेटा? ठीक है, तो थर्मोडायनामिक सिस्टम क्या होता है, collection of extremely large number of atoms या molecules confined with certain boundaries. ठीक है, और उस सिस्टम के अंदर आपको क्या क्या पॉइंट्स आपके होने चाहिए, मतलब जो भी आपने सिस्टम ले रखा, जिसको जैसे आप मान लो आप थर्मस को स्टडी कर रहे हो, सपोज करो, ठीक है, तो थर्मस हमारे लिए एक सिस्टम हो गया, क्योंकि थर्मस में हम हीट को स्टडी कर सकते हैं। थर्मस में हम क्या कर सकते हैं, हीट को स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि थर्मस के देखो अंदर मतलब हीट है, बाहर एक्सचेंज हो रही है या नहीं हो रही है, तो थर्मस एक सिस्टम हो गया हमारे लिए, ओके। बट थर्मस से बाहर की जो चीज़ें हैं, जैसे कोई रूम है, कोई घर है, कुछ भी है, वो हमारे लिए क्या हो गया, एक सराउंडिंग हो गया। बिकॉज थर्मस के अंदर जो चाय है या जो सिस्टम है उसका प्रेशर होगा, वॉल्यूम होगा, टेम्परेचर होगा, उसको तो हम स्टडी कर लेंगे ईजिली, ठीक है। बाकी जो बाहर का बचेगा उसको हम क्या बोलेंगे, सराउंडिंग बोलेंगे। क्या अब सब बच्चों को क्लियर हुआ? Anything outside the thermodynamic system is to which energy और matter is exchange is called surrounding, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अभी मैं आपको डेफिनेशन लिख के अच्छे से क्लियर करा देती हूँ। ओके स्टूडेंट्स, सो थर्मोडायनामिक की डेफिनेशन क्या हो जाएगी आपकी सिस्टम की? A collection of an extremely large number of atoms and molecules. हमारे पास एक ऐसा सिस्टम जिसमें काफ़ी सारे एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं, confined within certain boundaries, उसकी एक बाउंड्री है such that it has value of pressure, volume and temperature, ठीक है। और सिस्टम को छोड़ के बाहर का जो होगा उसको हम बोलेंगे सराउंडिंग। तो anything outside the thermodynamic system to which energy और मैटर इज एक्सचेंज, जिसमें एनर्जी और मैटर का क्या होगा, एक्सचेंज होगा, उसको हम बोलेंगे surrounding. Let me explain again. Suppose कीजिए ये आपके पास है एक सिस्टम, ये है एक थर्मोडायनामिक सिस्टम जिस पे हम स्टडी करने वाले हैं। तो ये तो क्या हो गया बेटा, सिस्टम, और जो ये बाहर है ये क्या हो गई उसकी बाउंड्री, क्या हो गई बाउंड्री। और ये जो बाहर का है ना, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये क्या हो गया आपका सराउंडिंग। अब आपको क्लियर हुई तीनों बातें। जहाँ पे हम स्टडी कर रहे हैं जिसके अंदर, वो तो हो गया हमारा थर्मोडायनामिक सिस्टम, ये है वो बाउंड्री जो दोनों को अलग कर रही है, सराउंडिंग को भी और इस सिस्टम को, जो इन दोनों को अलग कर रही है, सेपरेट कर रही है, वो क्या है बाउंड्री। और जो बाहर जिसका इससे कोई लेना देना ही नहीं है, ठीक है, वो कौन है, सराउंडिंग। क्लियर हो गया। This is system, this is boundary, और ये बाहर का जितना भी है this is called surrounding. Clear system क्या मतलब जहाँ पे हमें स्टडी करना है, जहाँ जिसके प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर को हम स्टडी कर रहे हैं, जिस सिस्टम को हम पढ़ रहे हैं वो थर्मोडायनामिक सिस्टम है बेटा। ये वो बाउंड्री है जो दोनों को, सिस्टम और सराउंड को क्या करती है, सेपरेट करती है, ठीक है। और ये surrounding, anything outside the thermodynamic system which energy और मैटर एक्सचेंज, जहाँ पे एनर्जी और मैटर का क्या होता है, एक्सचेंजमेंट होता है। समझ गए अब आपको, होप अब आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है बेटा। चलिए तो देखिए अभी हमने सिर्फ ये पढ़ा है, इसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके चलिए बेटा बाकी चलते हैं।
ओके, अब हम पढ़ते हैं टाइप ऑफ सिस्टम। देखो बेटा, ये सिस्टम भी तो काफ़ी टाइप का हो सकता है। तो एक होता है ओपन, एक होता है क्लोज और एक होता है आइसोलेटेड। आइसोलेटेड, ओपन का मतलब खुला, क्लोज का मतलब बंद, और आइसोलेटेड का मतलब होता है अकेला, तन्हा। आइसोलेशन का मतलब जैसे अब ये जो कोरोना चला उसमें नहीं बोलते हैं कि अपने आप को आइसोलेशन कर लो, आइसोलेट कर लो। आइसोलेशन मीन्स क्या हुआ, अपने आप को अकेला रखो, सबसे दूर रखो, ठीक है। तो ओपन सिस्टम होता है बेटा if it exchange both energy and matter. अगर उस सिस्टम के अंदर एनर्जी और मैटर दोनों का एक्सचेंज हो रहा है, दोनों एक दूसरे के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं, सराउंडिंग के साथ एक्सचेंज, जैसे मैंने आपको अभी बताया था, जैसे कि मान लो ये कोई सिस्टम है, अगर बाहर दोनों का क्या हो रहा है, हीट और एनर्जी का आपस में क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है, ठीक है, तो दिस इज ओपन सिस्टम। और अगर हीट और एनर्जी का एक्सचेंज नहीं होगा, सिर्फ ओनली एनर्जी का एक्सचेंज होगा, तो दिस इज क्लोज सिस्टम। ना ही एनर्जी का एक्सचेंज हो, ना ही हीट का एक्सचेंज हो, तो हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे बेटा उसको, आइसोलेटेड सिस्टम, जिसमें दोनों का चेंज होगा, एनर्जी और मैटर का, दिस इज ओपन सिस्टम। जिसमें सिर्फ एनर्जी का चेंज होगा उसको बोलेंगे क्लोज सिस्टम, और जिसमें ना एनर्जी का चेंज हो ना ही किसी मटेरियल का चेंज हो, मैटर मतलब समझते हो ना आप, ठीक है, तो उनको बोलेंगे हम आइसोलेटेड सिस्टम। अब देखिए मैं आपको कुछ डायग्राम्स के थ्रू शो करती हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएंगे। हाँ जी बेटा, ये देखिए, दिस इज ओपन सिस्टम। ये क्या है, ओपन सिस्टम। देखिए क्या हो रहा है, खुला है, यहाँ से बंद नहीं है बिल्कुल भी। देखिए आप क्या हो रहा है इसके अंदर, ये हीट लिक्विड है इसके अंदर। जैसे कि आपने एक चाय वाला कप लिया जिसमें हम चाय पीते हैं, आपने उस चाय को ऐसे कैसा रख दिया, ठीक है, तो ये बाहर वाली क्या है, या स्टील वाले कप में डाल दी सपोज करो, तो ये क्या है उसकी कंडक्टिंग वॉल्स, ठीक है। अब जो चाय है, जो मटेरियल है, जो भी हमने गर्म मटेरियल इसके अंदर लिया है, उसमें हीट भी है और एनर्जी भी है, ठीक है, ओके बेटा। तो देखिए क्या हो जाएगा इसके अंदर, जैसे कि आपके पास कोई सिस्टम है ये, इसमें आपने कोई हॉट मटेरियल लिया हुआ है, तो ये तो क्या है उसकी कंडक्टिंग वॉल्स हो गई साइड। कंडक्टिंग वॉल्स मीन्स क्या होता है कि इसमें से इजीली हीट का ट्रांसफर हो सकता है, कंडक्टर हो गया ना कंडक्टर, ठीक है। जैसे मैंने बोला चाय, अगर चाय को हम गिलास में डालते तो गिलास स्टील हो गया, स्टील क्या होता है, कंडक्टर होता है, उसमें हीट और एनर्जी का इजीली एक्सचेंज हो सकता है, ठीक है। तो समझ गए आप, तो इसमें हीट, हीट भी निकलेगी और एनर्जी भी। अब देखिए जैसे ये है आपका, ये मैंने बताया क्लोज सिस्टम। क्लोज का मतलब आपने इसको यहाँ से क्या कर दिया, बंद कर दिया, ठीक है। ये क्या है इसकी कंडक्टिंग वॉल, तो ये हीट और एनर्जी, ठीक है। तो इस, अब देखो जब आपने ये वाला किया था तो इसमें तो क्या होता है, भाप निकलती है ना, तो लिक्विड वेपर निकल रहे थे, लेकिन इसमें कोई लिक्विड वेपर नहीं निकलेगा। तो इसमें सिर्फ क्या होगा आपका, हीट और एनर्जी का एक्सचेंज होगा, ठीक है, मटेरियल का एक्सचेंज नहीं होगा। अब इसमें देखो पूरा इंसुलेटेड वॉल, मतलब अकेला है, कुछ चेंज जैसे थर्मस में कोई चेंजमेंट नहीं होता, चाहे एक घंटे के बाद भी दो ऐसे कैसे मिलती है, क्योंकि उसके अंदर वो पूरा पैक होता है। और जो उसकी वॉल होती है ना वो भी इंसुलेटेड होती है, लाइक ग्लास लगा होता है ना उसके अंदर, तो वो भी क्या होता है, इंसुलेटेड कर रखा होता है। इससे क्या होगा ना तो मटेरियल चेंज होता है, उसके अंदर जो अमाउंट है मटेरियल की वो भी चेंज नहीं होती, मतलब मैटर भी चेंज नहीं होगा, और ना ही उसका हीट एनर्जी कुछ भी चेंज नहीं होता इसके अंदर। समझ गए आप? ठीक है, तो ये था बेटा तीनों का। ओके, सो तीन टाइप के होते हैं हमारे आइसोलेटेड सिस्टम। अब ओपन, क्लोज, आइसोलेटेड। ओपन जिसमें दोनों चेंज होंगी, हीट और मैटर और एनर्जी, ठीक है, मतलब मैटर मतलब क्वांटिटी भी चेंज हो जाए। क्लोज मीन्स इसमें सिर्फ एनर्जी चेंज होगी, और आइसोलेटेड मीन्स इसमें सिर्फ क्या होगी, ना तो एनर्जी चेंज होगी ना ही वो मटेरियल चेंज होगा, मतलब वो मटेरियल यूँ का यूँ रहेगा। अब जैसे आपने चा-, मैंने बताया था चाय को स्टील के गिलास में डाल के आप रख दोगे तो थोड़ी देर बाद वो ठंडी हो जाएगी, ठीक है, और एनर्जी भी उसकी <clears throat> गर्म थी वो भी ठंड मतलब रिलीज हो जाएगी, ठीक है, मटेरियल भाप के थ्रू मटेरियल में भी क्या पड़ेगा, फ़र्क पड़ेगा। अब हम नेक्स्ट करते हैं बेटा, अब हमारा नेक्स्ट है थर्मोडायनामिक वेरिएबल। नेक्स्ट क्या है हमारा, थर्मोडायनामिक वेरिएबल, वेरिएबल्स, ठीक है, थर्मोडायनामिक वेरिएबल्स। तो what do you understand by thermodynamic variables? Name some various types of thermodynamic variables with example. Thermodynamic variables क्या होता है? तो बेटा जो थर्मोडायनामिक सिस्टम हमने पढ़ा था उसको डिफाइन करने के लिए, उसको एक्सप्लेन करने के लिए हम कुछ स्पेसिफिक थिंग्स को, अ, इंक्लूड करते हैं। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था, like pressure, temperature, volume, entropy, internal energy, entropy, enthalpy, ये ही हमारे सारे क्या हैं, थर्मोडायनामिक वेरिएबल हैं। यही हमारे क्या हैं बेटा, थर्मोडायनामिक वेरिएबल हैं। समझ गए? इन्हीं को क्या बोलते हैं हम, थर्मोडायनामिक वेरिएबल बोलते हैं। Number of moles of course, number of moles को तो हम जरूर इंक्लूड करेंगे, ठीक है। ये सब जो भी हमारे टर्म्स हैं जो चेंज होती हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, थर्मोडायनामिक वेरिएबल बोलते हैं, ठीक है। दीज पैरामीटर्स और you can say variable are called thermodynamic variable. दस the variable, तो ये वेरिएबल्स क्या हैं, which are required to specify the state of thermodynamic system, ठीक है। So you can say these variables are required to specify the state of thermodynamic system, ठीक है। उसकी स्टेट को एक्सप्लेन करने के काम आते हैं हमारे। तो दो तरह के होते हैं थर्मोडायनामिक वेरिएबल। कितने टाइप के होते हैं? टू। एक तो होता है आपका इंटेंसिव और एक क्या होता है, एक्सटेंसिव। एक आपका इंटेंसिव होता है बेटा और एक आपका होता है एक्सटेंसिव, ठीक है। इंटेंसिव होते हैं बेटा which are independent of the size of system, which are Which are independent on size of system. इस सिस्टम का क्या साइज है उस पर डिपेंड ही नहीं करते। बेटा बेसिकली सिस्टम का मतलब होता है जहाँ पे भी दो से एक से ज़्यादा चीज़ इंक्लूड हो जाए ना, वो सिस्टम हो जाता है। लाइक आपकी क्लास है, अगर हम फिजिक्स की लैंग्वेज में बोले, अगर आपकी क्लास में एक से ज़्यादा बच्चा बैठा हुआ है ना, तो वो एक सिस्टम ही माना जाएगा, समझ गए। तो सिस्टम का मतलब ये होता है जहाँ पे एक से ज़्यादा बंदों के बारे में बात हो रही हो, एक से ज़्यादा एटम्स के बारे में बात हो रही हो, एक से ज़्यादा मोलिक्यूल्स के बारे में बात हो रही हो, ठीक है। तो जो उसके साइज़ पे डिपेंड नहीं करता। तो आप ये बताइए, जैसे कि टेम्परेचर है, प्रेशर है, क्या ये किसी बॉडी, बॉडी के पार्ट उसके साइज पे डिपेंड करेगा? नहीं करेगा। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी डेफिनेशन मैंने आपको सारी आज बताई हैं, ये सारे आपको समझते हुए करना। अब हम करेंगे एक्सटेंसिव। ये क्या करते हैं, these variables depend on size और मास ऑफ सिस्टम। ये क्या करती हैं, डिपेंड करती हैं ऑन साइज और you can say mass of system. ये क्या करती हैं, डिपेंड करती हैं, ये डिपेंड नहीं करती, ठीक है। जैसे for example volume, volume, energy, entropy, enthalpy, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या है अपनी एक्सटेंसिव में आएंगी। क्लियर, ठीक है। सो आज ये छोटी छोटी टर्म्स थी जो मैंने आपको सारी एक्सप्लेन करी हैं। एक और छोटी सी हमारी टर्म रहती है, वो है आपकी थर्मो, थर्मल इक्विलिब्रियम। ये भी हम साथ साथ एक्सप्लेन कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट में अपना डिस्कस करेंगे जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics, ठीक है। तो आज ये अपना थर्मल इक्विलिब्रियम, ठीक है। देखो थर्मल, थर्मल का मतलब हीट, हीट मतलब इक्विलिब्रियम में आ जाए, इक्वल लेवल पे आ जाए, ठीक है। टू बॉडी और you can say system in contact are said to be in thermal equilibrium if both are at same temperature, ठीक है। आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे, two bodies, two bodies are said to be in thermal equilibrium if both are at same temperature. अगर दोनों में क्या रहेगा, सेम टेम्परेचर रहेगा। सपोज करो एक ये बॉडी है और एक ये बॉडी है, दोनों को हम थर्मल इक्विलिब्रियम में कब कहेंगे, सपोज करो इसका टेम्परेचर भी 50 केल्विन है, इसका टेम्परेचर भी, तो we can say these two bodies are in thermal equilibrium. तो क्या कहेंगे, दोनों बॉडीज थर्मल इक्विलिब्रियम में है, ठीक है बेटा। तो जैसे कि आप कह सकते हो कोई भी आइसोलेटेड सिस्टम होता है ना बेटा, वो हमेशा थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम में रहता है, क्योंकि उसमें ना तो हीट का, एनर्जी का, किसी चीज़ का एक्सचेंज ही नहीं होता, तो वो थर्मल इक्विलिब्रियम में रहेगा।
ठीक है? So this is all about these are the basic terms of this chapter next part में हम डिस्कस करेंगे जीरोथ लॉ और वर्क डन भी फाइंड आउट करेंगे। So hope student this is very enjoyful for you. Thank you so much student. Have a nice day. Take care.